येस वी फोर यू संस्था ने सुरच्छा सप्ता व्यान के मध्य नजर सेटर बारा इस्थित बिर्शा वसक फुटबल ग्राउंड के समेब एनेच तैस फोरलेंड में हेलमेट वित्रन कारेकरम का एउजन किया संस्था के सदस बगर हेलमेट के बाइक या स्कूटी चलाने वाले रोगों को रोग कर हेलमेट पहनने के अपिल करते वे जागरूप कर रहे थे तथा हेलमेट का वित्रन कर रहे थे इस दोरान संस्था के संस्था पक मनोज सिंग, धरमबीर, आनन सिंग, बिधान राय, बिनोज सिंग, सहित अन्य लोगों पस्तित थे इसके बास आरे मित्रगं साथे मिल करके, इसके नाम से यस दी खौरियू, एक संस्था का गठन की हैं हम लोगों, और दो अजर अठारा में सरपर्थम इन लोगों के दिमाग में आया, वो हमारा आंस था, घर का आंस था, तो हमारे हर इस्तिती में वो एक बराबर का हिस्तेद उसके हिस्से का, जो भी आतिक हिस्तिती से अगर हम आकलन करते हैं, उसके हिस्से का, जो भी बन परता है, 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 उसके हिस्से से एक बच्चे का जान चला गया है अगर हम लोगों का कोसिस हो इस सनस्था के बैइनर के तले सारे लोगों को ले करके प्लेस मीडिया बंदू से ले करके सारे सद्दस्तगंद जीरा पर सासन सब लोगों का बहुत बरचर करके इसमें सजोग प्राइब करें चैनल करने का एक्चुल लाव हम लोग को मिलेगा आज के युवा को क्या संदस देना जाएंगे इवाओं को ही जागरूप करने के लिए खासकर 20 साल से लेकर के 28-29 साल के बच्चों को जागरूप करने के लिए और अगर हो हेलमेट नहीं पाने है तो उनको हेलमेट परदान करते हैं और उनको यही संदेश देना चाहेंगे कि वो अपने घर के तुकड़ा अपने माबाब का तुकड़ा और अपने परिवार का तुकड़ा और पुत्र या भाई के रूप में हैं ही साथ में हमारे इस राज का इस सहर का और इस देश के भी भविस हैं उस भविस को बचाने का ह तूट करके घीर करके चला जाए यह चीज अच्छा नहीं है ना हमारे देश के लिए ना हमारे समाज के लिए